प्रेव ज्यारतियों, आरसे एक उल्लाइक पाट साला में आपका स्वागत है आप देखिए, यदि A, B, C सामांतर स्रेडी में हैं तब आपको ये बतारा है यह समानतर स्रेडी में है या गुनातर स्रेडी में है या हराद्बंग स्रेडी में है या फिर किसी में भी नहीं है देखी अब कैसा किस तरीके से सोल करेंगे इसका भी हम बहुत इजी मेथड यूज़ करेंगे देखना ABC इसमें बोला है RNAP AP मतलब समानतर स्रेडी में है इतना इसलिट आप को आना भी चाहिए ABC RNAP नहीं समानतर स्रेडी में है यही तो बोला है वशल ने तो आप देखो 123 RNAP तो आप क्या लिखोगे देखिए क्या लिखोगे A क्विट टू 1 B क्विट टू C क्विट टू 3 यानि आपने ABC के मान रख दी है पहला पहले के बराबर दूसरा दूसरे के बराबर तीशरा तीशरे के बराबर अब आप इसला यह को लिखी BC अपोन CA प्लस AB CA अपोन BC प्लस AB AB अपोन BC प्लस CA आपको यह बताना है कि यह कौन सी स्रेडी में है तो आप एक मान रखो यहां पर देखो 2 इंटू 3 अपोन CA 3 गुणा 1 प्लस 1 गुणा 2 कम्प्लीट उसके बाद यह मैं BC के मान रख रहा हूं उनके वले इसमें और CA देखिए 3 गुणा 1 अपोन 2 गुणा 3 प्लस 1 गुणा 2 ऐसे ही 1 गुणा 2 अपोन 2 गुणा 3 प्लस CA कम्प्लीट 3 इंटू 1 यह आगे आपने पास अब इसे ही आप सिंपल कर सकते हैं 3 टू जा 6 अपोन में क्या आया 3 दो 5 उसके बाद देखिए 3 बटा 6 प्लस 2 8 और यहां पर क्या आया 2 बटा 6 उती 9 अब यह आपको बताना है कि यह कौन सी स्रेडी में है तो देखिए देखिए यहां तक हो गया 6 बटे 5 3 बटे 8 और 2 बटे 9 हागिया हमारा अब हमको बताना है कि कौन सी स्रेडी में है तो देखिए आपने ABC AP में था आपने यूँ किया सोल किया आपके पास यह आ गया अब इसको बता दो कि कौन सी स्रेडी में है तो देखो पहला अपन चेक करते हैं पहला हम चेक कर रहे हैं AP तो देखिए AP में कैसे चेक करेंगे AP में है तो 2 लगातार पदों के मद्दे अंतर समान आएगा तो क्या किया 3 बटे 8 माइनस 6 बटे 5 तो किसके परावर आना चाहिए 2 बटे 9 माइनस 3 बटे 8 के परावर आना चाहिए यह तो प्रिसन है तो अब उसके बाद सोल कर लो यह आप 45 LCM आया तो यह 15 हो गया और यह आपका 48 हो गया इक्वल टू यह बैतर यूज करो यहां पर तो 16 माइनस 27 तो यह दिखी क्या है आपके पास माइनस का 33 बटे 40 और यहां पर क्या है माइनस का 11 बटे बैतर माइनस से माइनस कैंसल हुआ 33 बटे 40 और 11 बटे बैतर क्या यह दोनों बराबर है क्या यह दोनों बराबर है नहीं है तो यह क्या आय सकते और देखी है मैंने क्या किया कि 2 लगातार पदों के मद्दे अंतर समान होता है यह हमारी AP की कंडिसन होती है तो हमने क्या क्या तो हमारा उत्तर अपी कभी भी नहीं हो सकता अब हम क्या करेंगे जीपी चेक करेंगे जी पी देखिए किस प्रकाश चेक करेंगे देखिए अब जामसे जी-पी कैसे चेक करेंगे कosis कि अब हम झीपी को चेक करेंगे और क्या हैं अपने पास कि यह हैं हमें यह तो बताना है एप्सक्राइब Congratulations तो वह हमारे आसत्य आया है अब हमें जी-पी चेक करना है तो जी-पी में क्या होता है अगले पद में त्रंद उसके पिछले वाले का भाग देना पड़ता है और वो क्या आना चीह सब बराबर तो कहने का मतलब है कि जी-पी को कैसे चेक करोगे तीन बटे आठ में किसका भाल दोगे छे बटे पांच का ऐसे ही ये किसके बरावर आना चाहिए दो बटे नो में किसका भाल दोगे तीन बटा आठ का तो ये आपने सीखा होगा क्या कर रहते हैं पांच बटे छे और ऐसे ही दो बटे नो गुना आठ बटा तीन कर लो अब इसको सोल करो तो पंदरा बटे अड़तालीस और ये क्या गया सोला बटे सत्ताईस क्या ये दोनों बराबर है देखिए इसको आप थोड़ा सा सोल कर लो तीन से कट गया पांच बटा सोला और ये क्या गया 6, 2, 27 और यह दोनों बराबर नहीं है। इसलिए यह भी क्या हुआ। यह भी क्या है, False यह भी क्या है, False है, मतलब आपका अंसर GP भी नहीं हो सकता। आप आपने AP चैक कर लिया, GP चैक कर लिया, अब किसका बारी है, HP का, तो HP को देख लोग पैसे चैक कर लोगे है। लेकिन अब मैं आपको बिल्कुल सबसे आसान तरीका रहा हूंगा तो इसका रैसी प्रोकल करो इसका विद्गरम करने पर किस पर आएगा एक मिनट के लिए सोचो कि हमारा करें चाहिए तो मैं आपको बाइब उताता हूंगो कि छे प्रें पांच तीन बटे आठ और दो बटे नो अगर यह एक पी में है आप मन दो एक्सपी में हैं तो क्या सकते होना चाहिए कि इनका विद्गरम करने पर क्या आना चाहिए एपी बटे देखी देख़ेए इपी क्या होगा पांच बटे च्छे आठ बटे दी और नौं बटे तो किसा सिये है पी में अना चाहिए भाब जी अगले पादमे से पिछला पाद घटा दो तो देखो क्या आएगा यह आप पैलस्यम क्या है ठाड़ा तो तो थ्री सिक्स जाग एटीन और यह 48 आया और माइनस का 15 आया कंप्लीट दखिए यह 3 और 6 का क्या आएगा 6 ही आएगा 18 ही आएगा तो यह क्या हुआ 16 माइनस 5 यही होगा और आप 18 से कर देते तो उसको भी हम सभी कर देते तो कैंसे नोट हो जाता तो देखिए ना उसके बा तो माइनस 16 तो यह क्या है और वो लो 16 से 5 घटा हो तो 11 भटाए 6 बराबर क्या आएगा 11 भटाए 6 देखो इसमे 27 तो अब यह क्या है सथे हैं तो अपना आजसर कूंसा होगा यह होगा अब इक आप दोबारा समझो इससको इसको भाई हमने माल लिया कि यह 3 किसमें है अब इसका विक्रम करूंगे तो क्या आएगा एपी में आएगा तो इसका उल्टा पांच उटे 6 आठ बटा दी और 9 बटा दो अब यह हमारा एपी में अब एपी में हम इसको सही माल रहे हैं तो सारवंतर समान आना चाहिए सारवंतर देखा समान आ गया इसका मतलब हमने चो कॉंसर्ट यूज़ करी वह बिल्कुल सही थी तो उतर क्या आया एच्पी इस तरीके से हमने इस्टोशन को सोल कर दिया है और आगली क्लास में हम पढ़ेंगे हरात्मक माध्धे और हरात्मक माध्धे पर बेस्ट क्वेस् एपी जीपी एच्पी पर मेक्सी क्वेस्ट फिर ये चप्टर कंप्लेट होगा